दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel learn to tech में। और आज की इस वीडियो में मैं आपका एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन है वो दूर करने वाला हूँ। आप लोगों को ज़्यादातर सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर हर जगह एक वीडियो देखने को मिल रही होगी कि इनकम टैक्स की साइड से, गवर्नमेंट की साइड से ये चीज़ जारी कर दी गई है कि आपको जो आपका pan card है वो aadhar card से लिंक होना चाहिए। ये बिल्कुल सच है, लेकिन कुछ लोग इसी तरह के वीडियो बना रहे हैं, बोल रहे हैं कि आप उसको फ्री में उसको लिंक कर सकते हो, तो ऐसा कुछ नहीं है। जिन लोगों का aadhar card से pan card link नहीं है उनको एक हज़ार रुपये का चार्ज देना ही पड़ेगा। ये सारा जो प्रोसेस है इसका मैं पूरा आपको प्रूफ के साथ बताने वाला हूँ कि हज़ार रुपये चार्ज लगेगा ही लगेगा। कोई आपको बताता है कि फ्री में हो जाएगा लिंक तो उसके चक्कर में ना पड़े, वो नहीं होगा, उसके लिए आपको हज़ार रुपये चार्ज देना होगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दे ताकि आने वाले ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूं, ये आप देख सकते हैं इनकम टैक्स इंडिया का जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है उस पर मैं आ चुका हूं। इनका ट्वीट है ये 18 नवंबर 2022 को इन्होंने ट्वीट किया था। तब से उन्होंने बोला था कि उससे पहले से भी चल रहा था कि pan card को aadhar card से लिंक करना चाहिए। पहले इसको फ्री में किया जाता था, उसके बाद इसको फाइव हंड्रेड रुपीज़ इसका लेने लग गए थे, लेकिन उसके बाद इन्होंने फाइनल है जो डेट वो बता दी, आप पढ़ सकते हैं तीस मार्च 2023 तक ये इनकी लास्ट डेट है। उसके बाद अगर आप नहीं कराते हैं तो आपका जो pan card है वो बिल्कुल बंद कर दिया जाएगा। ये आप देख सकते हैं इसको, यहाँ पर उन्होंने क्लियरली बताया हुआ है एक अप्रैल 2023 से आपका pan card में मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा और आपका pan card है वो वैलिड नहीं रहेगा। उसको आप किसी भी फाइनेंशियल जो सर्विस होती है उनमें आप उसको यूज नहीं कर पाओगे। जैसे बैंक की सर्विस में काफ़ी सारी सर्विस होती है जिसमें हमारे pan card की ज़रूरत पड़ती है। तो इन्होंने यहाँ पर उसको कैसे लिंक करना है वो भी बताया हुआ है। इसके लिए आपको देखो यहाँ पर मैं आपको चीज़ क्लियरली बता देता हूँ, जो आप बोल रहे, आप लोग देख रहे थे वीडियो कि आप फ्री में कर सकते हैं, तो फ्री का कोई मैटर नहीं है। यहाँ पर क्लियरली इन्होंने दिखाया हुआ है कि pan card को लिंक करने के लिए आपको W W W dot income tax dot G O V dot in पर जाना होगा। उसके बाद आपको paying a fee of one thousand rupees, तो मतलब आपको एक हज़ार रुपये आपको यहाँ पर पे करने होंगे, तभी आपका pan card aadhaar card से लिंक हो सकता है। तो इसलिए आप फालतू के वीडियो के चक्कर में ना पड़े, इधर उधर के चक्कर में, फ्री के चक्कर में ना पड़े और वेट ना करें। इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस से पहले पहले अपना aadhar card को आप अपने pan card से लिंक करा ले ताकि आपको आगे जाके कोई प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो, आपको ये इन्फॉर्मेशन देनी थी। I hope video आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम मिलते हैं आपसे अगले एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.